है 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 लो दोस्तों आपको फिर से स्वागत है में चनल पर जिसका नाम है प्रोप्रोग्रामिंग और आज के इस वीडियो में मैं आप से सबसे पहले कोशन पूशने वाला हूं और आप आगए इस कुशन के अंसर दे देते हो तो आपको को सब्सक्राइब और जाल जाने हो जाएगी वाहत पूशन करूँगा और आपने इसका जाब दे दिया तो आपको के बारे में थुरह और जाननेटों मिलेगा तो हमारा question यह है कि देखे मैंने यहाँ पर एक int type का variable बनाया है जिसके अंदर मैंने 35 sign करा है और इस variable का नाम है A और मैंने एक int type का pointer बनाया है जिसके अंदर मैंने address रखा है A का यानि कि अब बी pointer के अंदर बी pointer के अंदर आ गया है हमारा address of A actually इस जगह पर int लिखने की ज़रूरत नहीं थी मैं इसको erase करेता हूँ कि यहां पर int नहीं आएगा क्योंकि हम इस pointer को उपर बना चुके हैं उपर declare कर चुके हैं तो यहां पर int लिखने की ज़रूरत नहीं हमें अब आप मुझे बताइए कि इन पाच्व questions में से कौन सा इन पाच्व answers में से कौन सा answer सही है हमारा क्योंकि बी के अंदर address है एका तो इन में से कौन सा अंसर आपको लगता है कि सही है बी कंटीन एड्रस ओफ एन इंट यानि कि क्या भी address कंटीन कर रहा है इन टाइप का या फिर वैल्यू एट एड्रस कंटीन इन बी इस एन इंट या फिर जो बी के अंदर इन ओल्यू से कंटीन हो रहा है वह इन टाइप का है और तीसा है हमारा डे इस एन एट पोईंटर जैंद्र हमारा दे इस एन एनिट पॉंटर कर रहा है और या तौन है ने क्या फिर और अरह रहोसे भी इस एपोईंटर विच वौंट सिह इन दाट डिरेक्शन ओफ एन इंट क्या भी एक पॉइंटर है और वो पॉइंट कर रहा है इन टाइप को इन पाचों में से कौन सा अंसर आपको सही लगता है तो खुलिया सोचिए फिर मुझे जवाब दीजे आप चाहों तो वीडियो को पॉस्ट कर सकते हूं और यह जर्ट आफ में लिए होगा तो दौस्तों मैं बता दूं इन पाचों में से अंसर एक दम करेक्थ हैं यानि कि इन बीक हैं रहा है ऐड्रस ओफ इंट जैद्रेस बीक चल्डीं हो रहा है इन टाइप का फी इक इन टाइप का पॉइंटर है बी इन टाइप का वे च्ट कि पॉइंटर । ही पॉइंट डाइब है बूइंट करें नियुक्त धिर्लियुक्त कुली नियुक्त में सब्सक्राइब यहां पर इंच टंप का हमने वैरीबाइब लिया है और उसको इंच टाइब का ही tap क्हुंट । ही प्याटर पॉइंट कर रहा éta यानि कि B के अंदर एड्रेस है A का तो हम B के मदद से A को एक्सेस कर सकते हैं इसलिए हमारे पाचो के पाचो सभी के सभी सही है आप अगर एक बार गौर से सोचोगे हो तो आपको साज में आ जाएगा तो यह तो हमारा पॉश्चन था लेकिन आज हम पॉइंटर का लेक्चर नमबर थ्री बना रहे हैं पॉइंटर को किस तरह से डिफरेंटली हम यूज कर सकते हैं तो चलिए हम शूर करते हैं हमारा आज का प्रोग्राम आज हम बनाने मने हैं मैंने अभी तक आपको कीवल in type का pointer बना कर दिखाया है जिसके इंदर in type का address बने hold करके रखा हुआ था लेकिन आज हम character और float type का pointer बनाएंगे जिसके हम character और float type की value को कि असाइन कराएंगे आइमें एड्रेस को आसाइन कराएंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रोग्राम कर देखिए मैंने हाँ पर इन टाइप का आज प्रेवंенное ऑड्रीवल भी अब हम हैं कैरेक्थ्टर और फ्लू टे लिए फी अब हम और फ्लोटकि लेते हैं यहां मैंने character type का variable बनाया है और एक character type का मैंने address लिया है यहां मैंने character type का मैंने pointer बनाया है तो चलिए हम अब इनकी values के अंदर कि assignment करते हैं और इनका address इन variables के अंदर डालते हैं तो चलिए शुरू करते हैं और हाँ दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि जो character type का pointer है जो character type का pointer है वो किवल character type के variable का एक्रेसी चंटेन कर सकता है और जो flow type का pointer है वो किवल flow type की value को contain कर सकता है यानि कि आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप flow type के अंदर character डाल दें या character type के अंदर इंट डाल दें तो ऐसा करना पॉस्टिवल नहीं है अगर आपने ऐसा किया तो इसमें या तो आई या उसकी वैल्यू आपको आप लॉस्ट कर लोगे वह हम आने वार लेक्चर में समझेंगे कि किस तहां से लेकिन फिलाल हम सोचते हैं कि हमने किस तहां से इनके अन्दर वैल कराना है तो चलिए पहले इंक आई सी और एफ के अंदर वैल्यू डालते हैं और इनका इड्रेस किसी टाइप के पॉइंटर में डालते हैं चलिए श्रू करते हैं कि यहां देखें मैंने अग्रें आई के अंदर एंटर किया है थ준टी सी और एंदर आदर कीया है वाई ऑर किश्रू और एकिदर इंटर किया है 3.4 अब हम इनके सुपनदू हो में म सचबंद्स हरा है वुपन कर से दरकी सप्राटी कर्ता कर से लिए अगराना है आजेस अशाइन कराते समीं आपको स्टाल लिखने के जोर्ट नहीं पड़ती मैंने यहां लिया एड्रेस of i c के डवल आइ मीन c पोइंटर के अंदर हम डालते हैं एड्रेस of c और f f के अंदर हम डालते हैं एड्रेस of f अब चलिए हम इनकी पहले अड्रेस प्रिंट करते हैं इन सभी पॉइंटर के अड्रेस प्रिंट करते हैं और इन सभी की वैलियू प्रिंट कर लेटे हैं क्या धलता है बार्च प्राफ बार्ण कर दो हो अजय हो और अजय हो दुट हो अजय हो जगए इसम्टा रहा हुआ है अब हम इन पीनों की डाली उसको प्रिंट पर गए हैं और आपको वेल्यू प्रिंट करनी है तो आपको यहां पर thé मिलना पे पर करते हैं तो पोंटर का अद्रेश करें होता है और अगर अगर हम स्टार के साथ करते हैं जो value of operator है तो उस pointer के अंदर रोति है, उस इस इस ब्लॉक का сटाव होगय है wanna print Mm इसलिए इसलिए शाओ सरे के अंदर हमे रहना पड़ेगा चलिए इसको एक्जिक्यूट करते हैं और देखते हैं अंसर क्या आता है आप गैस कर सकते हैं इसके अंसर क्या होगा चलिए एड्रेस तो आपके सिस्टम के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है लेकिन वैलियो को गैस कर सकते हैं आप क्या हो सकती है I hope आप गैस कर लोगी क्योंकि यह इतना मुश्किल नहीं है यह मैंने उसको एक्जिएट किया और इसकी वैल्यूस के अंदर जो कंटेन हो रहा है वो क्योंकि इसी टाइप का है और हमने असाइमेंट असाइन करा हुआ है उपर तो यहां पर वही वैल्यूस आएंगी जो हमने ऊपर असाइन की है यह देखिए पहले इनके अड्रेस हो रहे है जो कि आपके सिस्टम के हिसाफ से अलग-अलग हो चकते हैं पहले अड्रेस प्रिंट हो रहा है आई का फिर C का और फिर F का लेकिन की वैल्यूस जो है प्रिंट हो रही है और हाँ दोस्तों मैं आपको एक बार बटाओं कि एक बार जाओं कि जो इनके अड्रेस प्रिंट हो रहे है आप में इन अड्रेस के अंदर आपको डिस्टेंस जो नज़र आ रहा है यानि कि लास्ट में जो वैल्यू है 36 फिर 35 और फिर वैल्यू है 28 मैं आपको इसकी वज़ा भी बताऊंगा इन तीनों में जो डिफ्रेंस है वो कम या ज्यादा क्यों है आने वाले वीडियो में आतला को बताऊं कि I की वेल्यू 20 प्रिंट हो चुकी है क्योंकि I के आंदर हमने असाइन कर था फ्रेंदी लेकिन C और f वैसी लेहीं आई है जैसे Нच्ञाइए ती यानिए कें के अंदर प्रिंटल वहा ऐसा इस लिए हैं थोस्तों क्योंकि आप और परसें डी लागा यानि की %D यानि की decimal values को print करने के लिए होता है तो आप %D से character और flow type values को print कहीं कर सकते हो और आपको character type value प्रिंट करने है तो आपको उसके लिए %C लिखना होता है अब इस जगह पर character print हो जाएगा यानि की y और इस जगह पर आपको लिखना पड़ेगा %App जो की float values को print करने के लिए यूज किया जाता है अब इसका अलसा रिदम ऐसे लिखना चाहिए इस बार हमें address print होंगे और जो values आईगे वह आनी चाहिए हमारे 20 y and 3.4 यह रहिए i के हमें दाना था 20 20 print हो चुका है c के हमें दाना था y, y print हो चुका है और f10 में दाना था 3.4 और वह भी print हो चुका है तो जैसे कि मैंने कहा कि float value को print करने के लिए %F, decimal को %D या %I, i stands for integer या फिर character को print करने के लिए %C और आगे और पी कुछ ऐसे values होते हैं कुछ ऐसे keywords होते हैं जो अलग-अलग टैक्टिव values को print करने के लिए अज़े यहां अलग-अलग-अज़े और वीडियो में आपको समझाओंगा तो चले फिर से, bub-bye see you, मिलका अपनी यहली वीडियो में thank you so much, have a good day